गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज की ऑनलाइन क्लास में आप सबका स्वागत है। तो आज हम लोगों की क्या करना है, आज हम लोगों को देखना है प्रोनाउन। प्रोनाउन में यहाँ वर्ड्स लिखे हुए आई, I means मैं, माई मेरा, मी मुझे। आई का जो आई क्या है, सिंगुलर, मतलब मैं अकेली या मैं अकेला। और वी क्या है, जब एक से ज़्यादा लोग हो जाएं और वो अपने बारे में बात करें तो लगाते हैं वहाँ पर वी। वी। तो आई का प्लूरल फॉर्म क्या है, बहुवचन क्या है, वी। We means हम। जैसे हिंदी में भी कहेंगे एक वचन में मैं और इसका बहुवचन शब्द क्या होगा, हम। इसी तरीके से सारे हैं, मेरा एक वचन, हमारा बहुवचन, माई सिंगुलर और our plural, me singular, us plural. मुझे एक वचन और हम सब बहुवचन। तो यहाँ पर हमें करना क्या है कि फर्स्ट सेंटेंस दिया गया है I am a student. तो यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि मैंने यहाँ पर फर्स्ट सेंटेंस में इस प्रोनाउन वर्ड को आई को यूज़ किया है। फिर सेकंड वाले में इसका प्लूरल हमने यहाँ पर यूज़ किया है। I am a student, मैं एक स्टूडेंट छात्र हूँ या छात्रा हूँ। We are students, we are students मतलब हम छात्र हैं। यहाँ पर देखिए आई के साथ एम लगता है हमेशा और वी के साथ हमेशा आर आता है, हेल्पिंग वर्ब are आएगा इसमें। फिर है अगला सेंटेंस we are students मतलब हम सब, हम छात्र हैं। जब एक से ज़्यादा लोगों के लिए आएगा वी तो हम छात्र हैं, वी आर स्टूडेंट्स. फिर है अगला sentence this is my pen. तो हमने माई का यूज़ किया है यहाँ पर, तो यह मेरा पेन है, एक पेन के लिए। फिर है we like our teachers, हम अपने टीचर्स को पसंद करते हैं। यहाँ पर एक से ज़्यादा टीचर्स की बात हो रही है तो our teachers, हम अपने टीचर्स को, शिक्षक को पसंद करते हैं। फिर यहाँ पर है फॉलो मी, मेरा, मेरे पीछे आओ या मेरा अनुसरण करो, इसके दो अर्थ होंगे यहाँ पर। फॉलो मी, कोई हम काम कर रहे हैं और किसी को भी, अन्य को भी वही काम करवाना चाहते हैं तो हम कह सकते हैं फॉलो मी। फिर है अगला सेंटेंस let us go, हमें जाने दो। ठीक है, हमें या हम सबको जाने दो, यहाँ पर इसका अर्थ होगा हमें भी इसका अर्थ हो सकता है या हम सबको जाने दो।
तो यहाँ पर आपको करना क्या है इसमें, आपको जहाँ जहाँ प्रोनाउन वर्ड्स हैं आपको पहली बात उनको ऐसा से एज it लिखना है, बिल्कुल ऐसी कैसी। और फिर आपको यहाँ जैसे जो जो वर्ड्स आपको प्रोनाउन वर्ड्स यहाँ पर लिख रहे हैं उनको लिखने के बाद, सारे सेंटेंस को लिखने के बाद आपको सर्कल करना है। यहाँ जैसे I, we, my, we, our, me और अस को आपको सर्कल करना है। और इसके बाद आपको इसके अलावा पांच सेंटेंस अपनी कोई पुरानी किताब हो या आप अपने मन से बना सकते हो, तो वो सेंटेंस को आपको पांच सेंटेंस को इसके अलावा और लिखना है। तो आप लोग कर लेंगे, मुझे पूरा विश्वास है। Thanks.